Hello everyone, welcome back to the channel guys. आज हम बात करेंगे pakistan football team के बारे में, एक ऐसा टीम जो मुझे दो हज़ार तेरह के इंडियन फुटबॉलिंग सिनेरियोज का याद दिलाते हैं, जब कोई प्रॉपर लीग नहीं थे, नेशनल टीम के मैचेस नहीं हो रहे थे। Pakistan is going through the exact same situation. आप कह सकते हैं यहाँ पे सिचुएशन और भी ख़राब है। बट एनीवेज गाइज, आज के इस वीडियो में we will be talking about the Pakistan team. कौन है pakistan के अहम players, what's their current scenario. आइए एक साथ खोलते हैं pakistan football team को। फीफा रैंकिंग की बात करें तो guys, Pakistan is hanging down at the bottom side. जी हाँ, एक सौ नाइंटी फिफ्थ पोजीशन पे फिलहाल pakistan रैंकिंग टेबल पर मौजूद है और इसके पीछे रीज़न भी है। काफ़ी वक्त तक इम्पोज हुए फीफा बैन के कारण pakistan फुटबॉलिंग एक्शन से दूर थे और गाइज सरकार द्वारा pakistan में फुटबॉल की डेवलपमेंट को लेकर भी कोई खास कदम नहीं लिया गया। Yes, Pakistan footballing is suffering for all this reason. लेकिन गाइज फीफा बैन हटने के बाद जो धीरे धीरे रोशनी पड़ने लगे है pakistan football पर, उसी रोशनी को और भी उज्जवल करने के लिए the team is coming to saff championship. FIFA ban हटने के बाद Pakistan played against Nepal, Maldives, Mauritius and Djibouti और गाइज ये टीम एक भी मैच नहीं जीत पाई। इनफैक्ट गाइज pakistan ने इससे पहले इंटरनेशनल स्टेज में दो हज़ार अठारह में ही जीत हासिल किया था, जब टीम ने भूटान को थ्री ज़ीरो स्कोर लाइन से हराया था। We are talking about saff championship of two thousand eighteen and after that guys there was nothing really exciting to talk about this team. दोस्तों जिबूती के खिलाफ खेले गए लास्ट मैच में टीम ने एक गोल जरूर डाले और गाइज वो गोल पाँच सालों में pakistan का पहला इंटरनेशनल गोल थे। तो guys that was all about the history. लेकिन यहाँ पे प्रेजेंट और फ्यूचर pakistan का बेहतर होने वाले हैं, क्योंकि pakistan के टीम में शामिल हो गए हैं नौ डायस्पोरा प्लेयर्स, जिसे लेकर pakistan के मुल्क उम्मीद लगा सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सत्ताईस साल के फॉरवर्ड ओटिस खान के बारे में, जो normally as an attacking midfielder खेलते हैं, लेकिन एज ए विंगर भी वो खेल सकते हैं। Premier League club Sheffield United के साथ सीनियर लेवल पर एक समय पे उन्होंने फुटबॉल खेले थे। ओटिस खान दोस्तों मैनचेस्टर यूनाइटेड के यूथ टीम के भी हिस्सा रह चुके हैं। अभी फिलहाल वो English fourth tier club Grimsby Town के साथ जुड़ा है, तो definitely he is the man to watch out for in the upcoming game. Team के कप्तान और सबसे अनुभवी प्लेयर है हसान बशीर, जो इससे पहले pakistan को इंटरनेशनल फुटबॉल पर छब्बीस टाइम्स रिप्रेजेंट कर चुके हैं। अभी फिलहाल गाइज ये फॉरवर्ड प्लेयर डेनमार्क के फोर्थ टायर लीग में खेल रहे हैं।
छत्तीस साल के वो हो चुके हैं, लेकिन फील्ड में जो एक्सपीरियंस की pakistan को ज़रूरत है वो एक्सपीरियंस हसन बशीर से मिलेंगे। The next on the list is Kamran Ali Iqbal, जो अभी नॉर्वे के फिफ्थ डिवीजन लीग में खेल रहे हैं। इस डिफेंडर के बाद हमें नाम लेना पड़ेगा ईसा सुलेमान की, जो इस वक्त pakistan टीम के स्टार प्लेयर है। ईसा सुलेमान अभी पोर्तुगाल के सेकेंड डिवीजन क्लब विला फ्रैंक्वेंसे में लोन लोन खेल रहे हैं। His parent club Vitoria de Guimaraes Portugal के टॉप डिवीजन लीग की क्लब है। तो definitely he is a quality centre back. और दोस्तों उनके करियर से उनके काबिलियत झलकता है। इंग्लैंड के जूनियर नेशनल टीम को काफ़ी लेवल्स पर वो रिप्रेजेंट करने के अलावा वो इंग्लैंड के कप्तान भी रह चुके हैं। दोस्तों मेसन माउंट, रिस जेम्स जैसे प्लेयर्स के साथ एक साथ कई मैचों में ईसा सुलेमान खेले थे। So definitely he is a big fish. Defensive midfielder Rahees Nabi एक ऐसा प्लेयर है जो इंग्लैंड के अंडर सेवनटीन टीम को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। और guys central midfielder Haroon Hamid Q P R यानी क्वींसबर्ग रेंजर्स के अंडर इक्कीस टीम के तरफ से खेल रहे हैं। गोलकीपर यूसुफ बट डेनमार्क के थर्ड डिवीजन लीग में खेलते हैं and he has been with the team since two thousand eleven. I believe guys Yusuf Butt will be at the goal post during saff championship. तो गाइस ये थे कुछ नाम जो pakistan football team को एक नया शेप दे सकते हैं। शायद saff championship pakistan के लिए उतना अच्छा ना जाए जितना अच्छा फैंस एक्सपेक्ट कर रहे हैं, but definitely if this players play together and stay together for a long time, Pakistan football team can be one of the best in South Asia. As an Indian football fan, I'm expecting Pakistan to lose against India. But I'm really excited to watch how these players connect with each other in the field. क्योंकि guys, more or less these are the players who will be instrumental for Pakistan in the upcoming years. लेकिन saff championship से पहले इतने कम समय में क्या वो तालमेल अपने बीच ये प्लेयर्स ला पाएंगे? We will be keeping a keen eye on that. इसी के साथ गाइज इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में। Until then, stay safe, stay healthy, अलविदा।